प्यारे बच्चों, आपका मेरा यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आप लोग मेरे गाइड सीरीज़ में बहुत अच्छे से अध्ययन कर रहे हैं। आप लोगों के व्यूज़ वगैरह बताते हैं कि आप लोग बहुत अच्छे से तैयारी कर रहे हैं। जो बच्चे मेरे चैनल में नए हैं, सबसे पहले Subscribe कर लीजिए, उसके बाद Bell Icon को दबा दीजिए, जिससे आप लोगों को हमेशा नया अपडेट मिलता रहेगा और आप अपने कक्षा 10वीं की तैयारी अच्छे से कर पाएंगे और आप अवश्य ही आप अपने परसेंटेज इंक्रीज कर पाएंगे। तो चलिए मैं आप लोगों को हमारे नेक्स्ट एपिसोड में लेके चलता हूं। तो यहाँ पर देखिए आप लोग, ये प्रश्नावली दो का प्रश्न क्रमांक पाँच, पंद्रह किलोग्राम चाय व सत्रह किलोग्राम कॉफ़ी का मूल्य एक सौ तिरासी रुपये है तथा पच्चीस किलोग्राम चाय व तेरह किलोग्राम कॉफ़ी का मूल्य दो सौ तेरह रुपये है। तब हमको ज्ञात करना है सात किलोग्राम चाय और एक किलोग्राम कॉफ़ी का मूल्य हमको ज्ञात करना है। तो यहाँ पर देखिए, माना कि चाय का मूल्य एक्स रुपये तथा कॉफ़ी का मूल्य वाई रुपये है, तो पंद्रह किलोग्राम चाय का मूल्य कितना हो जाएगा, पंद्रह एक्स, सत्रह किलोग्राम कॉफ़ी का मूल्य सत्रह वाई, दोनों मिला करके टोटल कितना हो जाता है, पंद्रह एक्स धन सत्रह वाई बराबर एक सौ तिरासी रुपये। इस तरह से ये हमारा पहला समीकरण बन गया। दूसरा फिर वहीं पे क्या बोलता है, पच्चीस किलोग्राम चाय यानी कि पच्चीस एक्स धन तेरह किलोग्राम काफ़ी यानी कि तेरह वाई बराबर दो सौ तेरह रुपये। ये हो गया हमारा दूसरा समीकरण। यहाँ पर देखिए आप लोगों को समीकरण हल करना अच्छे से आता है, इसलिए यहाँ पर मैं आप लोगों को डायरेक्ट भी बताऊं तो कोई अन्यथा नहीं होगा, क्योंकि आप जानते हैं। ध्यान से देखिए यहाँ पर, यहाँ पंद्रह एक्स है, यहाँ पच्चीस एक्स है, तो इसको पंद्रह को और पच्चीस का हम लोग लघुत्तम निकाल लेंगे तो कितना आएगा, पचहत्तर। ठीक है, अब कैसे आएगा, पंद्रह पचे पचहत्तर और पच्चीस तिया पचहत्तर। तब हमको पंद्रह को इसका क्या निकालेंगे, लघुत्तम समापवर्तक निकालेंगे, पच्चीस और पंद्रह का पचहत्तर आता है। तो इस पचहत्तर बनाने के लिए हम लोग अब इसको क्या करेंगे, ध्यान से देखते रहिए। पहला समीकरण को समीकरण एक गुणित पाँच करेंगे और समीकरण दो गुणित तीन करेंगे। उसके बाद समीकरण एक में समीकरण दो को घटा देंगे। ध्यान से देख रहे हैं कैसे लिखना है, बहुत ही शॉर्टकट में लिख सकते हैं। समीकरण एक गुणित पाँच ऋण समीकरण दो गुणित तीन, तब परिणाम क्या निकलता है देखिए, पंद्रह पचे पचहत्तर एक्स धन सत्रह पचे पचासी वाई बराबर, इसमें पाँच का गुणा करेंगे, ये हो गया नौ सौ पंद्रह। अब सेकंड समीकरण को देखिए, पच्चीस तिया पचहत्तर एक्स धन तेरह तिया उनतालीस वाई बराबर, इसको भी तीन से गुणा कर लेंगे और करना क्या है, घटाना है। देखिए तो ये ऋण हो जाएगा, ये ऋण हो जाएगा, ये तो कैंसिल हो गया। छियालीस वाई बराबर दो सौ छिहत्तर, इसलिए y बराबर क्या हो जाएगा, दो सौ छिहत्तर बाई छियालीस छक्के, y बराबर आया छः। अब इस y के मान को हम लोग समीकरण एक में रखेंगे। समीकरण एक में y बराबर छः रखने पर पंद्रह एक्स धन सत्रह छक्के एक सौ दो बराबर एक सौ तिरासी, पंद्रह एक्स बराबर एक सौ तिरासी ऋण एक सौ दो, पंद्रह एक्स बराबर इक्यासी, एक्स बराबर इक्यासी बटे पंद्रह, तीन पंचे पंद्रह, तीन सत्ताईसम, एक्स बराबर सत्ताईस बटे पाँच। यहाँ पर x बराबर सत्ताईस बटे पाँच प्राप्त हुआ है और y बराबर छः प्राप्त हुआ है। और हमको प्रश्नानुसार क्या निकालना है, देखिए सात किलोग्राम चाय और एक किलोग्राम काफ़ी का मूल्य ज्ञात करना है। तब हम अब सात किलोग्राम चाय और एक किलोग्राम काफ़ी का मूल्य ज्ञात कर लेते हैं। सेवन किलोग्राम चाय और एक किलोग्राम काफ़ी, तो सेवन किलोग्राम चाय है देखिए, और हमने चाय को क्या लिया है, सत्ताईस बटे पाँच एक्स, तो ये हो जाएगा सात एक्स धन एक वाई ज्ञात करना है हमको, तो सात गुणित सत्ताईस बटे पाँच धन छः बटे एक, इसका लघुत्तम निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। वन एटी नाइन प्लस छः पंचे तीस, टोटल कितना हो जाएगा, दो सौ उन्नीस बटे पाँच। इसको भाग दे देंगे तो कितना हो जाएगा, देखिए पाँच चौ बीस, फिर बचा उन्नीस, पाँच तिया पंद्रह, यानी कि तिरालीस रुपया अस्सी पैसा। ये हो गया हमारा आंसर। तो इस तरह से आप बहुत अच्छे से बना सक-, सकते हैं। चलिए हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखिए। आप लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स में लिखा हुआ है, एक व्यक्ति के पास कुछ कबूतर और कुछ गायें हैं, कबूतर और गायें हैं जिनकी आंखों की कुल संख्या एक सौ बीस है। आप लोग जानते हैं कबूतर और गायें सबकी आंखें दो दो ही होती हैं। पैरों की कुल संख्या एक सौ अस्सी है। कबूतर के दो पैर होते हैं और गाय के चार पैर होते हैं। इस बात को आप लोगों को जानना चाहिए, कबूतर कौन सा है, गाय कौन सा है, और कई प-, पशु पक्षियों को आप लोगों को हिरन कौन सा है, ये सब जानना भी चाहिए। तो यहाँ पर देखिए, माना कि एक्स कबूतर हैं तथा वाई गायें हैं। आंखों के लिए देखिए, चूंकि एक कबूतर के दो आंख होंगे इसलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, दो एक्स हो गया आंखों की संख्या। और गायों में आंखों की संख्या कितनी हो गई, दो वाई हो गई। दोनों को कुल मिला के कितनी आंखें हैं, एक सौ बीस हैं।
तो ये हो गया पहला समीकरण हमारा। इसको थोड़ा सा हल करते हैं, उसके बाद समीकरण एक नाम देंगे। X धन y बराबर साठ होगा। सबको दो से भाग दे देने से इस तरह से हमको प्राप्त होता है ये पहला समीकरण। अब आ जाते हैं दूसरा कंडीशन लगाते हैं यहाँ पर। पैरों की कुल संख्या 180 है, तो पैरों के लिए क्या करेंगे, कबूतर के दो पैर होते हैं इसलिए टू एक्स हो गया, और गाय के चार पैर होते हैं इसलिए चार वाई हो गया, बराबर 180 हो गया। इसको भी कटा सकते हैं, x प्लस टू वाई दो से भाग दे रहे हैं तो देखिए नब्बे, ये हो गया दूसरा समीकरण। समीकरण एक और समीकरण दो को ध्यान से देखिए आप, समीकरण दो ऋण समीकरण एक, ऐसा करने से हमारा x वाला पद विलोपित हो जाएगा। तो ध्यान से देखिए, x प्लस टू वाई बराबर नब्बे और x प्लस वाई बराबर है साठ। इसको क्या कर रहे हैं हम लोग, घटा रहे हैं, तो घटाने से x x कैंसिल हो गया, यहाँ पर विलोपित हो गया, और यहाँ पर दो वाई में से y घटा दिए तो y बचा, नब्बे में से साठ घटा दिए तो तीस बचा। यानी कि हमने y किसको माना था, गाय को माना था, तो हमारे पास तीस गायें होंगी, है ना। ये एक आंसर हो गया। अब क्या करेंगे हम, समीकरण एक में y बराबर तीस रखने पर, समीकरण एक में हम y का मान रखेंगे। अब y का मान रखने से क्या होता है देखिए, x प्लस तीस बराबर साठ, इसलिए x बराबर ये तीस दूसरे साइड चला जाएगा, तब क्या हो जाएगा, साठ ऋण तीस बराबर तीस। इस तरह से आप x का मान भी तीस प्राप्त कर लिए, यानी कि हमारे पास कबूतर और गाय बराबर हैं, यही हमारा आंसर है। ओके, तब हम क्वेश्चन नंबर सेवन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन को बड़े ध्यान से पढ़िए। एक थैले में पचास पैसे और पच्चीस पैसे के कुल चौरानवे सिक्के हैं। तो यहाँ पर मान लेते हैं हम लोग, माना कि पचास पैसे के एक्स सिक्के हैं और पच्चीस पैसे के वाई सिक्के हैं, तो कुल सिक्के कितने हैं, कुल सिक्के बराबर x प्लस वाई बराबर चौरानवे। ये हो गया हमारा पहला समीकरण। बड़े ध्यान से देखिए, प्रश्नों से समीकरण कैसे इजीली बनते हैं और उसको हल हल हम लोग कैसे करते हैं। यदि थैले में कुल उनतीस रुपये पचहत्तर पैसे हैं, अब पैसे का हिसाब किताब आ रहा है, ठीक है, तब बताइए कि थैले में 25 पैसे और 50 पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी है। हमने तो यहाँ पे ले लिया, माना कि 50 पैसे के जो सिक्के हैं एक्स हैं और इसके वाई हैं। अब उनका योग भी पता चल गया हमको, चौरानवे है। यदि थैले में कुल पैसे, अब यहाँ पर आ जाते हैं पैसे, तो कितना हो गया देखिए 50 पैसे, 50 पैसे के कितने सिक्के हैं, एक्स हैं हमारे पास, तो कुल सिक्के कितने हो गए पॉइंट फाइव जीरो, ठीक है। चूंकि यहाँ पर रुपए दिया हुआ है और यहाँ पर पैसे में है, इसलिए हम लोग इसको पॉइंट फाइव जीरो लिखेंगे पैसे, और ये हो गया एक्स।
X क्या है, संख्या है, तो 50 पैसे के x सिक्के हैं और 25 पैसे के पॉइंट टू फाइव के y सिक्के हैं, ठीक है। तो इस तरह से इसके टोटल रुपए कितना हो गया, ये पॉइंट टू फाइव वाई और पॉइंट फाइव एक्स दोनों को मिला देने से हमको कितने पैसे मिल जाते हैं, उनतीस रुपये पचहत्तर पैसे मिल जाते हैं। आ गई बात समझ में। अब इसको थोड़ा सा सरल कर लेते हैं। देखिए पचास एक्स धन पच्चीस वाई बराबर दो हज़ार नौ सौ पचहत्तर, सारे दशमलव हट गए, दो अंक के पहले लगने से सब जगह से बराबर से इधर और उधर सारे दशमलव हट गए। अब हम 25 से भाग करके इसको भी छोटा कर सकते हैं, 25 दूनी पचास एक्स धन पच्चीस एकम पच्चीस वाई बराबर इसको 25 से भाग दे देते हैं 119, ठीक है। आप इसको कर सकते हैं बड़े आराम से। अब ये हो गया हमारा दूसरा समीकरण। समीकरण एक और दो की सहायता से हम लोग अब क्या करेंगे, इसको हल करेंगे। तो यहाँ पर देखिए समीकरण दो ऋण समीकरण एक, ऐसा करने से y विलोपित हो जा रहा है, ठीक है। इस बात को ध्यान में रखना है, आप काफी सीख चुके होंगे। तो यहाँ पे हो गया two x plus y equal to एक सौ उन्नीस और x plus y equal to ninety four. अब इसमें से इसको माइनस करना है हम लोगों को, तो ये तो कैंसिल हो गया, y विलोपित हो गया। यहाँ पर बचता है x बराबर, इसमें से इसको घटा देंगे तो कितना बचेगा, x बराबर 25, यानी कि 50 पैसे के 25 सिक्के हैं। X बराबर 25 को समीकरण एक में रखने पर कितना हो जाएगा, 25 धन y बराबर 94, इसलिए y बराबर 94 माइनस ट्वेंटी फाइव कितना हो जाएगा, 69। तो इस तरह से आप देख रहे हैं x और y के मान हमने निकाल लिया, यानी कि अब हमको क्या लिखना पड़ेगा, 50 पैसे के 25 सिक्के और 25 पैसे के 69 सिक्के हमारे पास होंगे, यही हमारा आंसर होगा, ठीक है। तो चलें अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहाँ पर देखिए, अब प्रश्नों को बड़े ध्यान से पढ़ना आरंभ कर दीजिए, यानी कि आप सिंसियरली पढ़ना शुरू कीजिए, तब आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो यहाँ पर देखिए, दो संख्याओं का योग 25 है तथा उनके व्युत्क्रमों का योग एक बटे चार है, तो संख्याएं ज्ञात कीजिए। मैं डायरेक्ट लेता हूँ, देखिए मान लिया दो संख्या हम लिख लेते हैं, माना कि दो संख्याएं x तथा y हैं, तो प्रश्नानुसार क्या है देखिए, x plus y equal to पच्चीस, ये हो गया पहला समीकरण। इनके व्युत्क्रमों का योग, व्युत्क्रम, व्युत्क्रमों का योग कितना है, एक बटे एक्स हो जाएगा धन एक बटे वाई हो जाएगा। दोनों को जोड़ते हैं तो क्या मिलता है, एक बटे चार मिलता है। इसको कुछ स्टेप हल करते हैं तब हमको दूसरा समीकरण मिलेगा। ध्यान से देखिए, इसका लघुत्तम निकालेंगे तो एक्स वाई आएगा, तो ये हो जाएगा y plus x equal to एक बटे चार। थोड़ा इतना जानना चाहिए आप लोगों को कि हमने कैसे किया, ठीक है। तब यहाँ पर देखिए x प्लस वाई फिर से लिख सकते हैं x plus y equal to x y बटे चार। अब चार को इधर भगा सकते हैं, आप लोग जान रहे हैं, four x plus four y equal to एक्स वाई, या तो फिर फोर को ब्रैकेट में रखते हैं x plus y equal to x y. ये हमको प्राप्त होता है दूसरा समीकरण। परंतु इससे हमारा समस्या का समाधान अभी तक नहीं हुआ है। हमको x और y के मान चाहिए और x और y के मान प्राप्त करने के लिए यहाँ पर एक हिंट दे दिया है, देखिए आपके प्रश्न में, लेकिन परीक्षा में ये हिंट दिया रहेगा जरूरी नहीं है, ठीक है। तो आप इसको ध्यान में रखिए कि ऐसे प्रश्नों को कैसे हल करना है यहाँ पर। तो यहाँ पर हम लोग x माइनस वाई का मान हमको वास्तव में चाहिए, x माइनस वाई, तब जाकर के हम उसके बाद ही x और y का मान निकाल सकते हैं। तो इसको निकालने के लिए देखिए हमारे पास एक सूत्र है यहाँ पर, इस सूत्र का उपयोग करेंगे हम लोग। तो कितना हो जाएगा x माइनस वाई का होल स्क्वायर इक्वल टू, देखिए यहाँ पे क्या है x प्लस वाई का होल स्क्वायर, यानी कि x प्लस वाई का वैल्यू हमारे पास है यहाँ पर कितना है देखिए 25 है, देखिए यहाँ पर। तो यहाँ पे हम लोग लिख लेंगे 25 का वर्ग माइनस फोर और एक्स वाई का वैल्यू कितना है देखिए यहाँ पर, एक्स वाई का वैल्यू है four into x plus y, four into x plus y. अब यहाँ पर देखिए हम लोग यहाँ पर इसके वैल्यू को भी निकाल सकते हैं, एक्स वाई के मान को पूरा कंप्लीट निकाल सकते हैं। ध्यान से देखिए x plus y equal to twenty five है, तो इसको हम फोर इंटू ट्वेंटी फाइव अगर कर दें तो ये एक्स वाई का मान निकल जाएगा। तब इसका वैल्यू कितना हो जाएगा पच्चीस सौ सौ। तो एक्स वाई का हम डायरेक्ट वैल्यू सौ भी यहाँ पे पुट कर सकते हैं। ध्यान से देखिए यहाँ पर 25 का वर्ग ऋण चार गुणित सौ, एक्स वाई का मान हमको सौ मिला है, तो इस तरह से कितना हो जाएगा पच्चीस पच्चीस हम छः सौ पच्चीस ऋण चार सौ बराबर दो सौ पच्चीस। ये कि क्या है एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर है। तो यहाँ पे x माइनस वाई का मान हमको मिल जाएगा वर्गमूल 225, और 225 का वर्गमूल जब निकालते हैं तो कितना होता है ये तो आप लोगों को याद होगा, कक्षा नौवीं से अक्सर मैं बताते आता हूँ और आप लोगों को कर लेना चाहिए। तो ये होता है पंद्रह, पंद्रह पंद्रह दो सौ पच्चीस होता है। तो यहाँ पर देखिए x माइनस वाई बराबर मिल गया हमको पंद्रह, ये होगा हमारा तीसरा समीकरण। इस तीसरे समीकरण और पहले समीकरण को हल करके हम लोग निकाल सकते हैं। देखिए कितना सरल दिख रहा है, क्या है x plus y equal to twenty five, ये है पहला समीकरण। दोनों को क्या करें जोड़ देते हैं। देखिए तो कितना हो जाएगा टू एक्स इक्वल टू, जोड़ने से ये हो गया चालीस, एक्स बराबर चालीस बटे दो माने बीस। तो x का वैल्यू कितना प्राप्त होता है बीस प्राप्त होता है। इसको समीकरण एक या तीन में रख करके हम लोग y का मान ज्ञात कर सकते हैं। तो समीकरण एक में x बराबर बीस रखने पर क्या मिल जाएगा हमको बीस धन y बराबर पच्चीस, इसलिए y बराबर पच्चीस ऋण बीस बराबर पाँच। तो इस तरह से हमको x और y के मान मिल जाते हैं। तो दोनों संख्याएं कौन कौन सी हैं, बीस और पच्चीस हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर नौ को बड़े ध्यान से पढ़िए। दो संख्याओं का अंतर चौदह है और उनके वर्गों का अंतर चार सौ अड़तालीस है। इसमें भी किसी न किसी प्रकार का एक सपोर्टिंग सूत्र का उपयोग होगा जो आप प्रश्न में देख रहे हैं। दो संख्याओं का अंतर जो है चौदह है, देखिए यहाँ पे, तो दोनों संख्याएं कौन कौन सी हैं, माना कि संख्याएं x, y हैं, दोनों का अंतर x माइनस वाई बराबर चौदह, ये हो गया पहला समीकरण। दूसरा बोलता है वर्गों का अंतर चार सौ अड़तालीस है, यानी कि x square minus y square equal to four forty eight. अब x square minus y square का सूत्र जो होता है क्या होता है, यहाँ पर देखिए दिया हुआ है संकेत, इसका उपयोग कर सकते हैं। आप लोग भी जान रहे हैं, हमारे जितने सर्वसमिका यूज किए उसमें से तीसरा सर्वसमिका है। क्या है यहाँ पर x minus y and x plus y, ऐसा लिख सकते हैं x वर्ग ऋण y वर्ग को। ये हो गया चार सौ अड़तालीस। अब यहाँ पर देखिए x माइनस वाई का वैल्यू दिया हुआ है चौदह, तो हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं चौदह x धन y बराबर चार सौ अड़तालीस, इसलिए x धन y बराबर चार सौ अड़तालीस बटे चौदह, तो कितना हो गया x प्लस वाई बराबर बत्तीस प्राप्त होता है। ये हमारा दूसरा समीकरण है। अब दोनों समीकरण को आप लोग जान रहे हैं अच्छे से हल करना, इसलिए यहाँ पे आप कर सकते हैं, परंतु देखिए एकदम शॉर्टकट में फटाफट बता देता हूं मैं। x minus y equal to fourteen, x plus y equal to thirty two, दोनों को जोड़ देते हैं, ये कैंसिल हो गया, ये टू एक्स बराबर फोर्टी सिक्स, एक्स बराबर फोर्टी सिक्स बाई टू यानी कि तेईस। एक्स का मान कितना मिला हमको, तेईस मिला, उसमें से एक संख्या तेईस है, तो दूसरी संख्या क्या होगी, समीकरण एक में मान रखने पर, समीकरण दो में भी आप रख सकते हैं, चलिए दो में रख लेते हैं। यहाँ पर कितना हो जाएगा, तेईस धन वाई बराबर बत्तीस, इसलिए y बराबर बत्तीस ऋण तेईस नौ, y का मान कितना मिल गया हमको, नौ मिल गया। ठीक है, दोनों का अंतर देख लीजिए, तेईस और नौ का अंतर चौदह आता है। ठीक है, तो इस तरह से आंसर भी चेक कर सकते हैं। ये हमारा आंसर हो गया। आप लोगों ने बहुत अच्छे से देखा और मेरे इस guide series को आप आगे हल करने के लिए, आगे के इन प्रश्नों को जैसे दसवां, ग्यारहवां, बारहवां, तेरहवां, चौदहवां प्रश्न को हल करने के लिए आप कंटिन्यू थोड़ा सा इंतजार कीजिए आप नेक्स्ट एपिसोड के लिए, और आपको बने बनाए मिल जाएगा। आप तब और प्रयास करते रहिए। आप सब लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।